हेलो दोस्तों, मेरा नाम विकास कुमार उर्फ नारायण जी है। मैं एक social worker and MBBS student हूँ। हम गरीब बच्चों को फ्री पढ़ाते हैं। डिस्क्रिप्शन में डिटेल है, आप देख सकते हैं, चाहे तो सपोर्ट भी कर सकते हैं, नहीं तो कोई बात नहीं। चलिए पहले इंट्रोडक्शन में ही देख लेते हैं। प्रोस्टाग्लैंडिन एंड रिलेटेड कंपाउंड्स हम लोग आज पढ़ना है। तो प्रोस्टाग्लैंडिन का एक माने ओवरव्यू है, देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है twenty carbon compound are we, हम लोग ट्वेंटी कार्बन मतलब कंपाउंड का ही पढ़ेंगे। Synthesize from arachidonic acid, act as local hormone in function and widely use as a therapeutic agent. ये आपका मतलब प्रोस्टाग्लैंडिन का एक ओवरव्यू दिया हुआ है। आगे हम लोग बात करेंगे प्रोस्टाग्लैंडिन कंपाउंड्स के कुछ इंट्रोडक्शन के बारे में। ये जो है इसको हम लोग प्रोस्टा देखिए प्रोस्टासाइक्लिन, पीजीआई, थ्रोम्बोक्सिन, टीएक्सए, ये सब जो है कि नहीं आपका, और ल्यूकोट्रिएन्स, इस सबको कलेक्टिवली हम लोग क्या बोलते हैं? कलेक्टिवली हम लोग बोलते हैं इसको इकोसेनॉइड। क्यों इकोसेनॉइड बोलते हैं? क्योंकि ये ट्वेंटी कार्बन का बना होता है। तो ट्वेंटी कार्बन को क्योंकि ग्रीक में हम लोग क्या बोलते हैं, इकोसो, इकोसोई, इकोसोई, तो इकोसोई से ही ट्वेंटी कार्बन से ही बना, इसलिए इकोसनॉइड बोलते हैं इसको। और ये एक्ट करता है, consider as a locally acting hormone की तरह काम करता है। ये लोकली एक्टिंग हार्मोन की तरह काम करता है। ट्रू हार्मोन से बहुत डिफरेंस भी है, हम ये बाद में बात करेंगे। प्रोस्टाग्लैंडिन फर्स्ट डिस्कवर कहाँ किया गया था? वो ह्यूमन सी, सीमेन में, ठीक है ना। तो क्योंकि प्रोस्टाग्लैंडिन एक ग्लैंड है, वहाँ से निकलता था, पहले ये माना जाता था। लेकिन बाद में क्या हुआ, और ये जो साइंटिस्ट खोजे थे स्वीडन के थे, यूलर, यूलर जो साहब को, वॉन यूलर को क्या मिला था, नोबेल प्राइज़ भी मिला था इस पर। और एक और बात है कि जो प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसाइज पहले माना जाता था कि एक स्पेशल ग्लैंड से ही होता है, लेकिन बाद में पता चला कि नहीं, ये almost all tissue except erythrocyte सब सिक्रीट करते हैं, ठीक है, रिलीज करते हैं, क्योंकि ये लोकल हार्मोन है। एंड how name जो प्रोस्टाग्लैंडिन एक्सेप्टेड ऑल वाइल्ड उसी तरह से कंटिन्यू हो गया। जब पहला बार प्रोस्टाग्लैंडिन खोजा गया था ना, उसी समय से कंटिन्यू हो गया नाम का, छोड़िए। प्रोस्टाग्लैंडिन सबसे पहले जो फर्स्ट आइसोलेटेड किया गया था वो किया गया था आपका ई और एफ। क्यों? क्योंकि ये जो इनके सोलुबिलिटी के नाम पर, सोलुबिलिटी के नाम पर ही रख दिया गया था। जैसे पीजीई किस में घुलता था? ईथर में, ठीक है, और पीजीएफ किस में घुलता था? फॉस्फेट में, ठीक है। तो इसीलिए इसका सबका नाम क्या रख दिया गया, पीजीई और पीजीएफ, ठीक है। आज तक भी। फिर बाद में जब खोजा गया प्रोस्टाग्लैंडिन को, सारा, तो उसका नाम अल्फ़ाबेट पे ही रख दिया गया, ए से लेके एच तक, ठीक है। तो प्रोस्टाग्लैंडिन कैसे फॉर्मेशन होता है, स्ट्रक्चर थोड़ा देख लीजिए प्रोस्टाग्लैंडिन का। तो स्ट्रक्चर जो प्रोस्टाग्लैंडिन जो है ना, ट्वेंटी कार्बन फैटी एसिड होता है, जिसका एक hypothetical twenty carbon fatty acid होता है, जिसका नाम है प्रोस्टेनोइक एसिड, ठीक है। प्रोस्टेनोइड इसीलिए इसको बोलते हैं क्योंकि ये ट्वेंटी कार्बन से बना होता है। और इसमें एक खास बात है कि ये साइक्लोपेंटेन रिंग कंटेन करता है, कितना, किस किस कार्बन पे, तो कार्बन एटम एट और ट्वेल्व पे, कोई ठीक है। और साइड चैन में कार्बोक्साइल ग्रुप होता है प्रोस्टाग्लैंडिन। और यहाँ पर हम लोग बहुत सारे स्ट्रक्चर देखेंगे। और एक, एक यहाँ पर देखिए मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोस्टाग्लैंडिन कौन है, तो ये है P G F two, P G F two alpha, ठीक है, P G F two alpha, P G F two और P G F two alpha, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रोस्टाग्लैंडिन है। और भी हैं, प्रोस्टासाइक्लिन्स हैं, पी जी आई टू जिसको बोलते हैं प्रोस्टासाइक्लिन्स, P G I two, thromboxane भी है, T X A two and leukotrienes भी हैं जिसका एल टी ए फोर होता है, ठीक है। तो हम सबका नेमिंग, सबका स्ट्रक्चर हम लोग देखेंगे। आगे जल्दी बढ़ते हैं, जल्दी जल्दी। अब देखिए ये प्रोस्टा, प्रोस्टेनोइक एसिड जो हाइपोथेटिकल है, ये आपका स्ट्रक्चर दिया गया है। सिंथेसिस ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन, तो प्रोस्टाग्लैंडिन का सिंथेसिस में हम लोग की बात करना है। चलिए सिंथेसिस को अच्छे से थोड़ा पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पर है आपका आर्किडोनिक, आर्किडोनिक एसिड, इसमें चार डबल बॉन्ड होता है, किस किस पोजीशन पे, फाइव पे, एट पे, इलेवन पे और फोर्टीन पे। इसको तीन तीन जोड़ते जाइए, पाँच में तीन जोड़िए, फिर आठ में तीन जोड़िए, फिर ग्यारह में तीन जोड़िए, तो आपको ये सब मिलते जाएगा। तो याद करना इजी है, तीन तीन जोड़ के पाँच से स्टार्ट कर दीजिए। तो ये प्रिकर्सर है और ये जो पाथवे से बनता है वो साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे से बनता है। किस में बनता है, तो इंडोप्लाजिक, इंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम में बनता है, ठीक है। स्टेप्स नीचे आपको मिल जाएगा, figure thirty two, thirty two point three में हम दिखा देंगे आपको। अब है release of arachidonic acid membrane bound phosphorus, phosphorus से। ये देखिए ना, इस पूरे को ऐसे पढ़ने से बेटर है ना कि हम लोग एक एक लाइन पढ़ने से बेटर है कि इसका जो प्रोसेस बनने का है, ये तो कुछ इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। जैसे देखिए यहाँ पर structure of arachidonic acid common prostaglandin का ये सब स्ट्रक्चर है। किसका किसका देखिए एक बार थोड़ा देख लीजिए। ये आर्किडोनिक एसिड का स्ट्रक्चर है, ट्वेंटी कार्बन का है, देखिए चार गो डबल बॉन्ड है ना, और <clears throat> ये कहाँ पर होगा, फाइव पे, एट पे, इलेवन पे और फोर्टीन पे। उसके बाद क्या है, पी जी ई टू है। फिर ये स्ट्रक्चर बना नहीं है, मतलब ये सब का स्ट्रक्चर है, देख लीजिए। P G F two alpha है, पी जी ई टू है, देखिए ये पी जी आई है, और हम लोग बात यहाँ पर करेंगे, ये एल टी ए फोर है और ये टी एक्स ए टू है। इस सब का स्ट्रक्चर देख लीजिए थोड़ा सा, क्योंकि बाद में बायोसिंथेसिस में आपका काम आएगा, ठीक है। तो ये बायोसिंथेसिस का है, आपका बताया था ना जो फिगर में बायोसिंथेसिस कैसे होता है, तो वो आप पूरा डिटेल पढ़ते ना, उससे बढ़िया है कि आप यहीं से देखिए। सबसे पहले फॉस्फोलिपिड जो मेम्ब्रेन बॉन्डेड होते हैं वो क्या करते हैं, आपको एक एंजाइम है फॉस्फोलाइपेज ए टू, ठीक है, उस एंजाइम के प्रेजेंस में आर्किडोनिक एसिड बनाते हैं, ठीक है। और <clears throat> यहाँ पर जो <clears throat> लाइसो, लाइसोफॉस्फोलिपिड्स एक, माने निकलता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये अब आर्किडोनिक एसिड का दो पाथवे है, एक जो है आपका प्रोस्टाग्लैंडिन बनाने वाला और एक जो है आपका ल्यूकोट्रिन्स, जिसको लिपो लिपोक्सिन भी बोलते हैं, एलेक्स भी, चाहे एल टी ल्यूकोट्रिन्स, ये भी बनाने वाला। तो देखिए ये प्रोस्टाग्लैंडिन का ये पैरेंटल है। <clears throat> तब दोनों पाथ पहले देखते हैं। ये साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम जब आएगा तो मतलब ये साइक हम बताए थे ना कि किस मेथड से बनता है, देखिए यहाँ पर था प्रोस्टाग्लैंडिन कैसे बनता है, तो आपका साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे से। तो पहले साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे देख लेते हैं, ठीक है। तो देखिए साइक्लोऑक्सीजनेज पाथवे में कैसे कैसे है कि आर्किडोनिक एसिड है, आर्किडोनिक एसिड को फिर साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम आएगा और <clears throat> बनाएगा पी जी जी टू, ठीक है, याद रखना है। पी जी जी टू में फिर पेरोक्सीडेज आएगा, पेरोक्सीडेज बनाएगा पी जी एच टू, और पी जी एच टू ही सारा प्रोस्टाग्लैंडिन का ये प्रिकर्सर है। देखिए पी जी एच टू से ही सारा बना हुआ है, अलग अलग एंजाइम आएगा और अलग अलग आपका प्रोस्टाग्लैंडिन बनाएगा। P G I two synthase आएगा तो पी जी आई टू बना देगा, पी जी रिडक्टेज आ जाएगा तो P G F two alpha बना देगा, ठीक है, रिडक्ट रिड्यूस करके। अगर आइसोमेरेज आएगा तो पी जी एच टू है ना तो ई टू बना देगा, ठीक है, आइसोमेर आइसोमर्स टाइप का होता है ये। और फिर अगर टी टी एक्स ए मतलब थ्रोम्बोक्सिन सिंथेज अगर आ जाएगा तो वो टी एक्स ए टू बना देगा, ठीक है। ये सब पाथवे है आपका ऑक्सीजनेज पाथवे। और लीको जो ये लीकोटेरिन्स हैं, ये लीकोटेरिन्स हैं, इनका भी हम लोग पाथवे का डिस्कशन हम लोग कर सकते हैं। देखिए आपको दिखाते हैं लोग, ये नीचे लीकोटेरिन्स कौन पाथवे से बनता है, lipo lipoxygenase pathway of arachidonic acid से ही ये क्या बनता है आपका सिंथेसाइज होता है डिफरेंट ल्यूकोट्रिन्स। और ल्यूकोट्रिन्स होते हैं बाद में ही बढ़िया से पढ़ना जाए पढ़ा जाएगा, ए से लेकर डी फोर ई फोर तक, मतलब leukotrienes A four, leukotrienes B four, leukotrienes C four, leukotrienes D four, ठीक है। तो आगे हम लोग बात करेंगे, चलिए पहले हम लोग <clears throat> यहाँ पर आते हैं। तो ये देखिए यही जो स्टेप्स थे हम सब बता दिए कि ये दूसरा स्टेप्स में क्या बनेगा, P G E two convert होगा पी जी आई टू में, P G H two immediately precursor है किस चीज़ का, नंबर ऑफ प्रोस्टाग्लैंडिन का, देखे ना चार्ट में कि उसी से पी जी एच टू से ही सब चीज़ बन रहा था, आइसोमेरेज आ रहा था तो पी जी ई टू बन जा रहा था। <clears throat> तो रिडक्टेज आ रहा था तो P G F two alpha बन जा रहा था। तो इसी तरह से आप देख सकते हैं। साइक्लोऑक्सीजनेस सुसाइडल एंजाइम है। सुसाइडल एंजाइम क्या होता है कि this enzyme capable of undergoing self catalyse reduction to switch off PG synthesis. Cyclooxygenase enzyme एक ऐसा एंजाइम है जो पीजी सिंथेसिस को, प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को रोक सकता है, क्यों खुद को ही ये स्विच ऑफ कर देता है। Inhibition of the PG synthesis, कौन इनहिबिशन, बहुत सारे जो से इनहिबिट करता है प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को, कौन कौन, जैसे आपका कॉर्टी कॉर्टिकोस्टेरॉइड, कॉर्टिसोल क्या करता है, फॉर्मेशन को, प्रोस्टाग्लैंडिन फॉर्मेशन को, आर्किडोनिक एसिड को ही फॉर्मेशन को बैन कर देता है। आप फिर वहीं पर वो चले जाइए, देखिए आपको बड़े बढ़िया से दिखाई देगा। अब देखिए कहाँ कहाँ से इसको हम लोग बंद कर सकते हैं प्रोस्टाग्लैंडिन, ये है ना, इसको बनने से कैसे कैसे रोक सकते हैं। देखिए सबसे पहले अगर कॉर्टी कॉर्टिकोस्टेरॉइड मतलब कॉर्टिसोल यहाँ पर आता है, अगर कॉर्टिकोस्टेरॉइड आ जाएगा तो ये ही इंजाइम को इनहिबिट कर देगा, फॉस्फोलाइपेज को। जब उसी को इनहिबिट कर देगा तो आर्किडोनिक एसिड बनेगा ही नहीं, ना आर्किडोनिक एसिड नहीं बनेगा तो ना ल्यूकोट्रीने बनेगा ना ही प्रोस्टाग्लैंडिने बनेगा, ठीक है। तो एक यहाँ पर है, एक है आपका साइक्लोऑक्सीजनेज एंजाइम को इनहिबिट करने पर, तो ये एस्पिरिन यहाँ पर याद रखिएगा, एस्पिरिन, फिनाइल ब्यूटाजोन और इंडोमिथाइन मिथासिन, इंडोमिथासिन और आइबो, आइबोप्रोफेन, ये पूछा है, एस्पिरिन, आइबोप्रोफेन और मिथाइल ब्यूटाजोन, ये सब पूछ दिया है एडजेक्टिव में। तो ये किस एंजाइम को इनएक्टिवेट करता है, तो साइक्लो, मतलब ये आपको याद ही रखना है, ये जो जो भी अभी दिख रहा है और ये सब चीज़ें आपको याद रखना है, दोनों स्टेप कौन किसको इनहिबिट करता है ये आपको याद रखना है, ठीक है। अगर ये अगर यहाँ पर एस्पिरिन आ गया तो देखिए यहाँ पर टेरोक्स ल्यूकोट्रिन्स तो बनेगा लेकिन प्रोस्टाग्लैंडिन्स नहीं बनेगा क्योंकि उसका प्रिकर्सर ही नहीं बन पाएगा, ठीक है। तो यही यहाँ पर दिखाएगा आपका, यही पूरा डिटेल में यहाँ लिखा हुआ है। एस्पिरिन आएगा तो देखिए यहाँ पर <clears throat> एस्पिरिन जो है एंटीपायरेटिक है, एंटीपायरेटिक है जो रिलीफ करता है आपका किस में, पेन रिलीफिंग एजेंट में आता है मैकेनिज्म। और एस्पिरिन ये इनहिबिट करता है synthesis of prostaglandin from arachidonic acid पर। एस्पिरिन एसिटाइलेट, एस्पिरिन एस्टाइलेट, लेकिन ये बात जान लीजिए कि साइक्लोहेक्सीजनेज पाथवे का तो इनहिबिट करता है लेकिन आपको वो लिकोटेरिन्स बनने देता है, लिकोटेरिन्स हम बताए थे ना, लिकोटेरिन्स बनने देता है, ठीक है। एक और भी है देखिए यहाँ इंडोमाइथोसिन जो फिनाइल ब्यूटाजोन जो वहाँ पर लिखा हुआ था, तो ये सब क्या करता है, ये साइक्लोऑक्सीजनेज एक्टिविटी को रोक देता है, ठीक है। याद रखिएगा कौन किस एंजाइम को रोक रहा है, साइक्लोऑक्सीजनेज को कौन कौन, फिनाइल ब्यूटाजोन, आइडोमिथेसिन, ठीक है, एस्पिरिन, ये सब रोक देता है, इनहिबिट कर देता है। पैरासीटामोल जो है ऑल्सो रिवर्सिबल इनहिबिटर है, पैरासीटामोल भी इसको इनहिबिट करता है, रिवर्सिबल इनहिबिटर है। कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर, बायोलॉजिकल कंसेप्ट है, बायोमेडिकल कंसेप्ट है। प्रोस्टाग्लैंडिन लोकल हार्मोन है, ठीक है, perform the diverse biochemical function and lowering the blood blood pressure, ठीक है, and inhibit the gastric HCl secretion और डिक्रीज द इम्यून रिस्पॉन्स, माने इम्यून सिस्टम को वीक कर देता है। अब देखिए ओवर प्रोडक्शन अगर हो जाएगा तो कॉजेज सिम्टम क्या क्या, pain, fever, vomiting, nausea, inflammation, ठीक है। तो इसको कौन रोकेगा, तो एस्पिरिन या इबो इबोप्रोफेन, कॉर्टिकोस्टेरॉइड, ये सब हम लोग ड्रग्स यूज़ करते हैं उस सिम्टम को रिलीफ करने के लिए, क्योंकि वो क्या है, प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को ही रोक देता है। आप देखें ना, एंजाइम को ही इनएक्टिव कर देता है। तो अगर ये आपको ये चीज़ याद रहेगा तो ये क्लिनिकल भी आप लिख दीजिएगा। अभी पूरा में अभी जो इम्पोर्टेंट अभी जितना पढ़ाई हुआ उसमें यही है, ठीक है। तो इसको ज़रूर आप एक बार ध्यान से देख लें, ठीक है। इसका अलग से भी वीडियो बना देंगे। तो ये सिंथेसिस हो गया। अब एक्शन की बात है, एक्शन इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछता है, ऐसे तो पूरा ये चैप्टर इंपॉर्टेंट है। एक्शन में आपका प्रोस्टाग्लैंडिन का एक्शन हम अभी तुरंत एक अलग से वीडियो बनाएंगे, ठीक है। तो लोकल हार्मोन है, फंक्शन जो है डिफरेंट हो जाता है। Prostaglandin produce almost all tissue, लेकिन ये लोकल हार्मोन और ट्रू हार्मोन से बहुत सारे मेनी वे में प्रोस्टाग्लैंडिन जो प्रोड्यूस होता है वो क्या है, डिफरेंट है, ठीक है। जैसे देखिए पहला क्या अंतर है ट्रू हार्मोन और प्रोस्टाग्लैंडिन में, तो ये जो है स्टोर नहीं किया जा सकता है, ठीक है, और ये डिगार्ड हो जाता है इनएक्टिव प्रोडक्ट में, ठीक है। लेकिन हार्मोन जो है थोड़ा देर में डिगार्ड होता है, ये जल्दी डिगार्ड हो जाता है। हार्मोन स्टोर किया जा सकता है लेकिन ये स्टोर नहीं हो सकता है। इसका लोअर हाफ लाइफ होता है, ये बंद हो जाएगा लेकिन तुरंत ख़त्म भी हो जाएगा। ये वेरी स्मॉल अमाउंट में बनता है, ठीक है, और वो हार्मोन ज़्यादा में भी बन सकता है, कम में भी बन सकता है, ठीक है। तो जो इसका अगर प्रोडक्ट, अगर ये इनएक्टिव इनएक्टिव है प्रोडक्ट में क्या हो जाएगा, ये आपका आ, जब डिगार्ड होगा तो इनएक्टिव प्रोडक्ट में, सॉरी कहाँ चला गया हूँ, यहाँ पर। <clears throat> चलिए तो अब आगे हम लोग इसका आ, और अंतर पढ़ना चाहते हैं। Prostaglandin involve variety of function, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर एक और बात है कि ये स्पेशल सेल से नहीं बनता है, क्योंकि ये सारे सेल से बनता है, ठीक है, लेकिन हार्मोन जो है स्पेशल सेल से बनते हैं। इसको हार्मोन के कैटेगरी में रखा तो गया है, लेकिन ये ट्रू हार्मोन से बहुत सारा अंतर करता है। प्रोस्टाग्लैंडिन सिम्टम मेनली सिम्टम करता है पेन, वोमिटिंग और ये नौसिया और इन्फ्लामेशन, ठीक है।
अब जो है आपका और प्रोस्टाग्लैंडिन का वर्क हम लोग देखेंगे। अब ये तो पहला हो गया, अब देखिए यहाँ पर प्रोस्टाग्लैंडिन का और है। रिप्रोडक्शन में भी यूज़ होता है, ठीक है। रिप्रोडक्शन में क्या करता है प्रोस्टाग्लैंडिन, मेडिकल टर्मिनल प्रेगनेंसी कराता है, मेडिकल टर्मिनल प्रेगनेंसी करवाता है, ठीक है, प्रोस्टाग्लैंडिन। इसमें कौन प्रोस्टाग्लैंडिन यूज़ होता है, तो पीजी ई टू और पीजी एफ टू यूज़ होता है, ठीक है। पेन और फीवर में क्या करता है ये जो प्रोस्टाग्लैंडिन है वो बायोसिंथेसिस करता है, किसका, formation of PG E two का, और ये हाइपोथैलेमस को बॉडी टेम्परेचर में रेगुलेट करने के लिए P G E two important है। तो पी जी ई टू का सिंथेसिस बढ़ जाएगा तो बॉडी टेम्परेचर भी बढ़ जाएगा, इसीलिए P G E two along with the histidine and bradykinin causes pain, ठीक है। माइग्रेन भी जो होता है ना पी जी ई टू के कारण ही होता है, इंपॉर्टेंट पॉइंट है। माइग्रेन किस प्रोस्टाग्लैंडिन के कारण होता है, तो पी जी ई टू के कारण। इसमें कौन काम करता है, तो एस्पिरिन आपका काम करता है, नॉन स्टेरॉयडल ड्रग्स इनहिबिट करता है प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस को, आप तो देखबे किए थे। अब रेगुलेशन ऑफ गैस्ट्रिक सेक्रेशन, ठीक है, तो गैस्ट्रिक सेक्रेशन में क्या रेगुलेशन करता है, तो ये यहाँ पर देखना है कि पीजीई काम आता है, ये इनहिबिट करता है गैस्ट्रिक सेक्रेशन को, ठीक है। तो इसको ट्रीटमेंट में भी यूज़ कर जाता है, किस में, गैस्ट्रिक अल्सर ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है, क्योंकि ये क्या करेगा, एच सी एल बनने ही नहीं देगा, ठीक है। और भी काम करता है, जैसे ये सेक्रेशन, पेनक्रिएटिक सेक्रेशन और इंटेस्टाइन का मोबिलिटी इंक्रीज कर देता है और कॉज करता है डायरिया का भी, फायदा भी है नुकसान भी है। आगे करेंगे inflammation of immune system. Macrophage secrete करता है प्रोस्टाग्लैंडिन ई, ठीक है, पीजीई, और ये डिक्रीज कर देता है फंक्शन किसका, immuno immunological function of B lymphocyte और टी लिम्फोसाइट का इम्यून सिस्टम ही पावर ही घटा देता है। Effect of respiratory mechanism, respiratory mechanism में क्या है कि पीजीई जो है ब्रोंकोडाइलेटर है, ठीक है, और पीजीएफ जो है कॉन्स्ट्रिक्टर है, इसीलिए इसको दोनों जो है पीजीई और पीजी अपोजिट एक्शन करता है। एक पीजीई का है डायलेटर है और पीजीएफ क्या है, कॉन्स्ट्रिक्टर है, ठीक है। तो इसीलिए पीजीई वन और पीजीई टू ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है अस्थामा का, क्योंकि डायलेट कर देगा। अस्थामा में क्या होता है कि आपका कंस्ट्रिक्ट करने लगता है, तो डायलेट करने के लिए आपको पीजीई वन और पीजीई टू यूज़ किया जाता है। Influence of renal function, renal function में क्या बात है भाई, किडनी पे क्या इफेक्ट देता है, पीजीई जो इंक्रीज कर देता है जीएफआर को, मतलब ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट को इंक्रीज कर दिया और प्रमोट करेगा यूरिन आउटपुट को, और एक्सक्रीशन भी करेगा किसका, सोडियम पोटेशियम को इंक्रीज कर देता है पीजी। तो सॉल्ट का भी कमी करा सकता है ज़्यादा अगर रिलीज हो जाएगा तो। सब बैलेंस सिस्टम नहीं हुआ तो गड़बड़। अब इफेक्ट ऑन मेटाबॉलिज्म पर क्या बात है, इफेक्ट ये करता है आपका पीजी सीएमपी मेडिएटेड तरीका से करता है। पीजी डिक्रीज कर देता है आपका कौन चीज, लाइपोलाइसिस, याद रखिएगा इंपॉर्टेंट है, और ग्लाइकोजन फॉर्मेशन को बढ़ा देता है, कैल्शियम का मोबिलाइजेशन बढ़ा देता है, बोन से बाहर निकालने लगता है, बोन वीक भी हो जाए। प्लेटलेट्स एग्रीगेशन में क्या बात है, तो जो आपका प्रोस्टासाइक्लिन है, पीजीआई टू है, ये ना इनहिबिट करता है एग्रीगेशन को, मतलब प्लेटलेट्स को एग्रीगेट नहीं होने देगा, ब्लड क्लॉटिंग में दिक्कत करेगा। लेकिन अदर हैंड थ्रोम्बोक्सिन जो है ये एंड, एंड प्रोस्टाग्लैंडिन ई माने पीजीई वन, ये दोनों क्या करेगा, प्रमोट करेगा प्लेटलेट एग्रीगेशन को और ब्लड क्लॉटिंग को। तो ये माइट लीड टू थ्रोम्बोसिस। अब ब्लड क्लॉट कर जाएगा तो थ्रोम्बोसिस हो जाएगा, वही थ्रोम्बोसिस कहीं फंस जाएगा कहीं ना कहीं जाके, तो हार्ट अटैक भी आ सकता है। तो ये इंडोथेलियल सेल लाइनिंग और ये जो है आपका prevent the adhesion of, uh, TX release and platelets is responsible, uh, spontaneous aggregation। जैसे T, T X A two thromboxane जैसे ही रिलीज होगा ऐसे ही प्लेटलेट्स का एग्रीगेशन, स्पॉन्टेनियस एग्रीगेशन होता है, मतलब तुरंत जमने लगता है, ठीक है। अब ये है प्रोस्टासाइक्लिन और थ्रोम्बोक्सिन जो है ये दोनों एंटागोनिस्ट है, ठीक है, क्योंकि दोनों अपोजिट एक्शन में काम कर रहे हैं। तो आपको ये पता चल ही गया होगा कि ये जो देखिए प्रोस्टासाइक्लिन और प्रोस्टाथ्रोम्बिन, साइक्लिन क्या कर रहा था, इनहिबिट कर रहा था एग्रीगेशन को, और ये क्या कर रहा था, स्पॉन्टेनियस एग्रीगे-, एग्रीगेशन कर रहा था प्लेटलेट्स को। तो ये दोनों एंटागोनिस्ट हो गए ना। आगे बढ़ते हैं हम लोग, मैकेनिज्म ऑफ पीजीआई। तो इसका मेन जो मैकेनिज्म है, बिलीव किया जाता है कि ये मेडिएटेड साइक्लिक न्यूक्लियोटाइड मतलब किस में, सी ए एम पी में काम करता है। लेकिन पीजीएफ जो है ना, सी जी एम पी और सी एम पी नहीं, सी जी एम पी में और सी ए एम पी में, ठीक है। तो न्यूक्लियोटाइड अलग हो जाता है, यहाँ गुआनिन हो जाता है, एडिनोसाइन होता है, तो वो अलग हो जाता है, तो दोनों का पाथवे अलग है, लेकिन मेनली जो यही इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पीजीई जो ही इंपॉर्टेंट है। आगे हम लो डोज एस्पिरिन जो रिड्यूस कर सकता है, अगर लो डोज 80 टू 325 मिलीग्राम पर डे अगर ये यूज़ करते हैं तो प्लेटलेट्स जो साइक्लोऑक्सीजनेज इनहिबिट करेगा और thromboxane, thromboxane T X A two नहीं फॉर्मेशन होगा, और इसलिए क्या होगा आपका Aggregation, thrombosis, heart attack, ये सब चीज़ें नहीं होगा, ठीक है। Bio, bio, biomedical application of PG prostaglandin, ये डाइवर्स फंक्शन है इसका, ठीक है। इसको हम लोग treatment of treatment of gastric ulcer, hypertension, thrombosis and asthma. देखिए ना भाइसो वैसोडाइलेटर है बहुत सारा, तो वैसोडाइलेटर होगा तो वो इनहिबिट कर देगा आपका हाइपरटेंशन, माने पेरिफेरल फ्लो बढ़ा देगा, रेजिस्टेंस कम कर देगा, तो ब्लड फ्लो आराम से होने लगेगा, तो टेन माने ब्लड प्रेशर कम हो जाएगा, ठीक है। ज़्यादा कम हो जाएगा तो और प्रॉब्लम। इनहिबिटरी प्रोस्टाग्लैंडिन सिंथेसिस जो है आपका कौन कौन है, इनहिबिटरी में एस्पिरिन है, आइबो, आइबोप्रोफेन है, ठीक है। तो ये सब किस चीज़ में काम करता है, कंट्रोल करता है फीवर, पेन, माइग्रेन, इन्फ्लामेशन में, ठीक है। तो ये सब हो गया। अब ल्यूकोट्रिन्स के बारे में बात करते हैं। ल्यूकोट्रिन्स हम बताया था ना, ये सिंथेसाइज होता है किससे, आर्किडोनिक एसिड से ही, लेकिन कौन पाथवे से, लाइपोऑक्सीजनेस पाथवे से, वो साइक्लोऑक्सीजनेस पाथवे था, तो ये है लाइपोऑक्सीजनेस पाथवे, ठीक है। इसमें नाम बताइए दिए थे ए फोर से ई फोर तक, और ये जो मेनली इसका जो प्रिकर्सर है वो है five H P E T E, H five H P E T E से, ठीक है। ये इसका हम लोग यहाँ पर हम देख सकते हैं कैसे बनता है। आप देखिए आर्किडोनिक एसिड सिंथेसिस कैसे कैसे होता है, तो देख सकते हैं आराम से हम लोग। देखिए यहाँ पर आर्किडोनिक एसिड जो है वो सबसे पहले किस में गया, वो है फाइव लाइपोजेंस में ये बना, ठीक है। और ये बनने के बाद ल्यूकोट्रिन्स बना, ल्यूकोट्रिन्स में अब अलग-अलग एंजाइम आएगा और अलग-अलग आपका ल्यूकोट्रिन्स बनाएगा, आप ये देख सकते हैं, ठीक है। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, मेनली प्रोस्टाग्लैंडिन ही आता है। इसका फंक्शन याद रखिए। तो अब ल्यूकोट्रिन्स का जो फंक्शन क्या है, हाँ भैया खाना ला दिए क्या? Prostaglandin stimulate allergic reaction, leukotrienes जो है ना important asthma, implicated in asthma, in asthma inflammatory reaction, hyper sensitivity है, ठीक है। Leukotrienes causes contraction of smooth muscle, bronchoconstrictor, vasoconstrictor, मान लीजिए ये कंस्ट्रिक्टर का ही काम करता है, adhesion of white blood cell and release of lysosomal enzyme, ठीक है। अब कहता है कि एक थोड़ा क्लिनिकल है, डाइटरी मैनेजमेंट में आप क्या कर सकते हैं। डाइटरी मैनेजमेंट में आप देखिए इकोमोसा जो है लो इंसिडेंस होता है कोरोनरी आर्टरी डिजीज का, वहाँ हार्ट अटैक नहीं होता है। काहे? क्योंकि वहाँ पर हम लोग हाई अमाउंट पर, वहाँ के लोग हाई अमाउंट में मेराइन फिश लिपिड खाते हैं, जिस लिपिड में रहता क्या है, unsaturated fatty acid, U F A, unsaturated, ये प्रीडोमिनेंटली पाया जाता है फिश में, क्योंकि मछली खाने के कारण वहाँ पर उन लोगों का अनसैचुरेटेड फैटी एसिड ज़्यादा मिल जाता है। और उसमें होता क्या है एक्चुअली, उसमें होता क्या है, ये इको Five five eight eleven fourteen और सेवनटीन इकोएस्फेनोइक एस इकोसा पेंटेनोइक इकोसा पेंटेनोइक एसिड। देखिए इसको EPA, eicosapentaenoic acid EPA, इसमें पाँच गो क्या होता है आपका डबल बॉन्ड होता है। देखिए एक है तीन जोड़िएगा तो आठ पे आ जाएगा, फिर तीन जोड़िएगा ग्यारह पे, फिर तीन जोड़िएगा तो चौदह पे, फिर तीन जोड़िएगा तो सत्रह पे। तो याद करना इजी है। आर्किडोनिक एसिड में चार गो है, चौदह तक होता है, इसमें सत्रह तक होता है, ठीक है। और ये अब ये प्रो प्रिकर्सर है किसका, ल्यूकोटेरिन्स फाइव सीरीज का, ल्यूकोटेरिन्स फाइव सीरीज का ये क्या है, प्रिकर्सर है। और इसमें क्या है आपका, ये arachidonic acid four series leukotriene, देखिए ये फोर सीरीज का सब ल्यूकोट्रिन्स बना रहा है, वो फाइव सीरीज का ल्यूकोट्रिन्स बनाता है। कौन, ये ईपीए मतलब इकोसा पेंटेनोइक एसिड, ठीक है, पांच गो है ना उसमें इकोपेंटेनोइक एसिड, ठीक है। आगे हम लोग ये further eicosapentaenoic acid inhibit the formation of the thromboxane, और थ्रोम्बोक्सेन का जैसे फॉर्मेशन रोकता है तो हम जानते हैं कि प्लेटलेट्स एग्रीगेशन और थ्रोम्बोसिस नहीं होगा, क्योंकि यही तो प्लेटलेट्स को एग्रीगेट करके ब्लड क्लॉटिंग करता था, ठीक है। इसीलिए रिच डाइट होता है मेराइन में, कौन, इकोसा पेंटेनोइक एसिड, और डिक्रीज करता है प्लाज्मा कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड, ठीक है, सिंथेसिस को। TX is believe the responsible for the low incidence of heart attack and ecosoma. तो इसीलिए वह उस जगह पर, ये जगह है कहाँ, ये जगह है आपका ग्रीनलैंड पर, ग्रीनलैंड ये है एक इकोसोम, इकोमोस जो है, इकोमोस ये ग्रीनलैंड में है, जगह का नाम है, ठीक है, वहीं पर ये अब समरी है तो आप देख लीजिएगा, ठीक है। तो ओवरऑल हम पूरा पढ़ा दिए प्रोस्टाग्लैंडिन, अब कुछ गलती हो गया हो बोलने में जल्दी जल्दी में, क्योंकि वीडियो शॉर्ट बनाना रहता है ना, तो जल्दी जल्दी बोलने में गड़बड़ हो जाता है। और आपको इस वीडियो के अंत में आपको तीन चैनल दिखेगा, तो उसमें आप जरूर जाके सब्सक्राइब करें, परशुराम फाउंडेशन को जरूर सब्सक्राइब करें, जिससे गरीब बच्चा को सपोर्ट हो जाएगा। थैंक यू, जय हिंद।